Welcome to Blade Learner K twelve. आज हम agriculture पार्ट टेन पढ़ेंगे। इसमें हम टेक्नोलॉजिकल एंड इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म के बारे में पढ़ेंगे, भूदान ग्रामदान के बारे में पढ़ेंगे। It's me Amit Kumar. अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो आई बटन पे क्लिक करके इससे पहले वाला वीडियो देखें। हैंड रिटन नोट्स के लिए आप हमारा Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपके पास Telegram उपलब्ध नहीं है, डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पे क्लिक करके आप Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। Technological and institutional reform agriculture provide करता है साठ परसेंट से ज्यादा पॉपुलेशन को उसका जीविका प्रोवाइड किया जाता है। जरूरत है कुछ सीरियस टेक्निकल इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म की, जैसे कलेक्टिवाइजेशन, जैसे कंसोलिडेशन ऑफ होल्डिंग कॉर्पोरेशन, जमींदारी को खत्म करने की। गिवन प्रायोरिटी, उस प्रायोरिटी में इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म को फर्स्ट प्रेफरेंस दिया जाना चाहिए। जब फाइव ईयर प्लान आया था, फर्स्ट फाइव ईयर प्लान, उसका मेन फोकस क्या था? लैंड रिफॉर्म ही उसका मेन फोकस था। जमींदारी को खत्म करना भी फर्स्ट टारगेट हो गया था, क्योंकि दो तरह के लोग थे। एक के पास जमीन की कमी नहीं थी, जमींदार कहलाते थे। दूसरे लैंडलेस लेबरर, मींस उनके पास जमीन भी नहीं थी और दूसरे के जमीन पे अपनी रोजी रोटी के लिए लेबर का काम करते थे। तो उसमें रिफॉर्म लाना फर्स्ट प्रायोरिटी हो गया था। खेती मोर देन सिक्सटी परसेंट पॉपुलेशन के लिए जीविका प्रदान करती है। राइट ऑफ इनहेरिटेंस से क्या होता है? लैंड, बड़ा सा लैंड का पीसेज होता है, उसको छोटे-छोटे पीसेज में तोड़ना पड़ जाता है, मींस फ्रैगमेंटेशन होता है लैंड का, necessitating consolidation of holding. Green revolution आया था जिसमें टेक्नोलॉजी का यूज किया गया था। व्हाइट रिवॉल्यूशन जिसको हमने ऑपरेशन फ्लड नाम दिया। जैसे क्रॉप है, क्रॉप का इंश्योरेंस, ये देखिए, ये माँ बाप, बाप अपना जमीन किसको इनहेरिट करेगा? अपने बेटे को। ग्रीन रिवॉल्यूशन, हरे भरे खेत।
और ये वर्गीसी कुरियन साहब हैं जो व्हाइट रिवॉल्यूशन लाए थे, ऑपरेशन फ्लड नाम दिया। क्रॉप इंश्योरेंस में एक किसान जो है पेपर लेके बैठा हुआ है एंड जमीन पे ड्रॉट आ गया, फ्लड आ गया, साइक्लोन आ गया, फायर, क्रॉनिक डिजीज, ये सभी में क्या है, एक प्रोविजन लाया गया, लाया गया क्रॉप इंश्योरेंस का। किसान को उसके पैसे वापस दिए जाएंगे, मींस उनका जो है फार्मिंग इंश्योर्ड है, किससे? ड्रॉट से, फ्लड से, साइक्लोन से, फायर से, डिजीज से। 1980, 1980 एंड 1990s के समय comprehensive land development programme initiate किया गया, जिसमें इंस्टीट्यूशनल एंड टेक्निकल रिफॉर्म किए गए। एस्टैब्लिश किया गया बैंक, गांव में ग्रामीण बैंक, एक सोसाइटी, कोऑपरेटिव सोसाइटी, ये सभी क्या करते थे, बैंक लोन प्रोवाइड करते थे, वो भी लोअर बैंक रेट इंटरेस्ट पे। किसान लोगों को किसान क्रेडिट कार्ड दिया गया and personal accident insurance schemes दिया गया, PAIS। और उनकी जानकारी बढ़ाने के लिए टीवी पे एंड रेडियो पे वेदर बुलेटिन्स एंड खेती से रिलेटेड प्रोग्राम्स देने लग गए, agricultural programmes for farmers. Minimum support price पे बात की गई, remunerative and land procurement price पे बात की गई इंपॉर्टेंट क्रॉप्स के लिए। और ये भी देखना था मिडिल मैन जो है वो फार्मर को कहीं एक्सप्लॉइट तो नहीं कर रहा है। ये MSP, FRP means fair and remunerative price का इमेज दिख रहा होगा, ये दिख रहा होगा बीच में फार्मर है और दोनों का बर्डन कैरी कर रहा है, ठीक है। मेहनत करे फार्मर, मजे ले कौन, कॉर्पोरेट वाले, ठीक है, मिडिल मैन। तो उसके लिए सरकार भी ध्यान दे रही है। किसान को एमएसपी प्रोवाइड किया जाता है, minimum support price, remunerative and procurement price decide किया जाता है। उनका फसल बर्बाद ना हो, फसल के बदले उनको उनका मुनाफा मिलना कंपलसरी है। Bhoodan, Gramdan. Mahatma Gandhi declared Vinoba Bhave as his spiritual heir. Vinoba Bhave participate किए सत्याग्रह में।
विनोबा भावे वोटरीज थे गांधी जी के ग्राम स्वराज्य कंसेप्ट का। गांधी जी के डेथ के बाद विनोबा भावे ने पद यात्रा निकाली, जिसका एक उद्देश्य था गांधी जी के मैसेज को पब्लिक में स्प्रेड किया जाए। भूदान ग्रामदान मूवमेंट जो था कंप्लीटली ब्लडलेस मूवमेंट था। इन्होंने लेक्चर डिलीवर किया था आंध्र प्रदेश के पोचमपल्ली में। कुछ गरीब जो थे जिनके पास जमीन नहीं थी, उन्होंने डिमांड किया कि मुझे जमीन दो, मेरा इकोनॉमी अच्छा मुझे करना है। विनोबा भावे ने उन्हें प्रॉमिस तो नहीं किया, लेकिन ये बोले कि हम सरकार से बात करेंगे। तभी एक श्री रामचंद्र रेड्डी साहब आए, उन्होंने अपना जमीन के टुकड़े का 80 एकर्स लैंड 80 लैंडलेस विलेजर्स को डोनेट किया। इस एक्ट को हमने नाम दिया भूदान। भूमि जमीन, दान मीन्स डोनेट करना, भूदान। अब इस आइडिया को मीन्स जैसे 80 एकर्स 80 लैंडलेस मीन्स 1 एकड़ 1 लैंडलेस लेबर, इस आइडिया को उन्होंने पूरे भारत में फैलाया। कुछ जमींदार थे, कुछ ऑनर्स थे, उन्होंने भी अपना लैंड लैंडलेस को डिस्ट्रीब्यूट किया। इसको हम ग्राम दान के नाम से भी जानते हैं। Thank you, all the best.